नमस्कार, मैं कोमल सिंह और आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times. मैं लेकर आई हूं आपके लिए गुड न्यूज बुलेटिन। बदलाव की यात्रा में तेजी से आगे बढ़ते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ बदला, आइए जानते हैं। आगरा, मथुरा और राजस्थान के भरतपुर को जाने वाले मार्ग पर अत्यधिक ट्रैफिक का लोड रहता है। सामान्य जनमानस के अलावा ताजमहल और आगरा किला देखने वाले पर्यटक व कृष्ण जन्मभूमि मथुरा आने वाले श्रद्धालुओं के कारण फतेहपुर सीकरी एवं राजस्थान के भरतपुर जाने वाले मार्ग पर अत्यधिक भार रहता है। कस्बा अछनेरा ने इस जाम की समस्या से राहगीरों एवं निवासियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। स्थानीय लोग लंबे समय से बाईपास की मांग कर रही है। भाजपा के स्थानीय विधायक चौधरी बाबूलाल ने बाईपास के प्रयास तेज कर दिए हैं। बताया जा रहा है कि कचौरा रोड से होते हुए अछनेरा साधना मार्ग से अछनेरा भरतपुर मार्ग तक पांच किलोमीटर लंबा बाईपास बनाया जाएगा। सरयू की बाढ़ से तटवर्ती क्षेत्रों को बचाने के लिए शुरू की गई दो परियोजनाएं समय से पहले पूरी हो गई हैं। इससे रेवती क्षेत्र के करीब 30 गांवों को बाढ़ के समय राहत मिलेगी। जिले के रेवती विकास खंड में प्रवेश के बाद सरयू की धारा खड़ी हो जाती है। इससे तटबंध पर दबाव अधिक पड़ता है। बरसात के मौसम में नदी का प्रभाव क्षेत्र भी बढ़ जाता है। लिहाजा तटबंध की सुरक्षा विभाग के लिए भी एक चुनौती बन जाती है, जिससे इस इलाके में रहने वालों की भी दुख-दुखी बढ़ जाती है। लेकिन अब परियोजना के पूरे हो जाने पर लोगों को बाढ़ से राहत मिलेगी। Rae Bareli में वित्तीय वर्ष 2024 से 2025 में जिले के छह सौ अट्ठासी गांव को मॉडल बनाने के लिए हरी झंडी मिल गई है। स्वच्छ भारत मिशन के तहत चिन्हित गांव में जल्दी विकास का पहिया दौड़ेगा। इसके लिए डीपीआरओ ने इसी महीने सभी गांव में कराने वाले कार्यों की योजना तैयार करने के लिए आदेश दिए हैं। उन्होंने पाँच दिन में कम से कम 300 गांव की कार्य योजना तैयार कर शासन को भेजने के आदेश दिए हैं, जिससे बजट मिलते ही ठोस एवं तरल अपशिष्ट प्रबंधन, सड़क, नाली आदि जरूरी विकास कार्य शुरू कराए जा सकेंगे। उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी की पढ़ाई कर रहे युवाओं के लिए गवर्नमेंट जॉब के बेहतरीन अवसर सामने आ रहे हैं। UPSSSC ने हाल ही में BCG Technician भर्ती का आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक आठ जुलाई से एक्टिव हो जाएगा, जिसके बाद योग्य उम्मीदवार UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट U P S S S C dot G O V dot in पर जाकर फॉर्म भर सकेंगे।
यूपी में पूर्व से पश्चिम तक कई जिलों में बारिश हो रही है। जहां अभी बारिश नहीं हुई है वहां भी हल्की से मध्यम बारिश होने के आसार है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि जुलाई में प्रदेश के पैंसठ जिलों में सामान्य से अधिक बारिश हो सकती है। अगले 24 घंटे में कहीं-कहीं तेज हवाओं के साथ बूंदाबांदी और बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि वाराणसी और आसपास के इलाकों के मौसम का अलग ही रुख देखने को मिल रहा है, क्योंकि वहां बादल अब तक मेहरबान नहीं हुए हैं। फिलहाल के लिए गुड न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times.